नमस्कार दोस्तों, Insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज हम बात करने वाले हैं LIC के सबसे ज्यादा बिकने वाले प्लान में से एक जीवन लाभ प्लान के बारे में, जिसका टेबल नंबर है 936। आप लोगों के रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को मैं सिर्फ 2 लाख के सम इंश्योर्ड पर बताने वाला हूं। जीवन लाभ पॉलिसी एक विथ प्रॉफिट प्लान है, जिसमें LIC आपको दो प्रकार के बोनस देती है। पहला है वेस्टेड सिंपल रिविजनरी बोनस और दूसरा है फाइनल एडिशनल बोनस। अब बात करते हैं इस पॉलिसी को लेने के लिए आवश्यक मापदंड के बारे में। इस पॉलिसी को लेने के लिए जो मिनिमम एज एट एंट्री है वह 8 इयर्स है, अर्थात यह पॉलिसी सिर्फ उस बच्चों को दी जा सकती है जिनकी उम्र 8 वर्ष पूरी हो चुकी है या उससे अधिक है। यह पॉलिसी अलग-अलग पॉलिसी पीरियड के रूप में 3 ऑप्शन में उपलब्ध है। पहला ऑप्शन है उसका पॉलिसी पीरियड 16 ईयर है, दूसरे ऑप्शन का पॉलिसी पीरियड 21 इयर्स है और तीसरे ऑप्शन का पॉलिसी पीरियड 25 इयर्स है। Maximum age at entry policy लेने के लिए जो मैक्सिमम एज है वह तीनों ऑप्शन के लिए अलग-अलग है। 16 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 59 इयर्स है, 21 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 54 इयर्स है और 25 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 50 इयर्स है। पॉलिसी लेने के लिए जो मिनिमम सम इंश्योर्ड है वह 2 लाख रुपए है और यह तीन ऑप्शंस के लिए सेम है। मैक्सिमम सम इंश्योर्ड की किसी भी ऑप्शन में कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहें उतने का सम इंश्योर्ड ले सकते हैं। 2 लाख के ऊपर का सम इंश्योर्ड आप 10,000 के मल्टीप्लिकेशन में ले सकते हैं। प्रीमियम पेमेंट टर्म 16 ईयर के पॉलिसी पीरियड के लिए 10 इयर्स है, 21 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 15 इयर्स है और 25 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 16 इयर्स है। आप यहां देख सकते हैं कि यह एक लिमिटेड प्रीमियम पॉलिसी है जिसमें आपको पॉलिसी पीरियड से कम पीरियड तक प्रीमियम का भुगतान करना है। Riders, इस पॉलिसी के अंतर्गत 4 Riders उपलब्ध हैं। पहला है accidental death and disability benefit rider, दूसरा है एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर, तीसरा है न्यू टर्म एश्योरेंस राइडर और चौथा है new critical illness benefit rider. इन Riders को पूरी तरह समझने के लिए मैंने Riders के ऊपर अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप उसे देख सकते हैं। आइए अब इस पॉलिसी को उदाहरण के साथ समझते हैं। मिस्टर मोटो, जिनकी एज 30 इयर्स है, जीवन लाभ टेबल नंबर 936 की पॉलिसी लेते हैं जिसका सम इंश्योर्ड 2 लाख रुपए है। पॉलिसी टर्म के रूप में उन्होंने 25 वर्ष का चुनाव किया है, तो मिस्टर मोटो को सिर्फ 16 वर्ष तक प्रीमियम का भुगतान करना होगा। यदि mister Moto monthly premium payment mode का चुनाव करते हैं तो उनका मंथली प्रीमियम लगभग सात सौ चौरानवे रुपए होगा। यदि mister Moto annual premium payment mode का चुनाव करते हैं तो उनका एनुअल प्रीमियम नौ हजार तीन सौ चालीस रुपए होगा। सिर्फ पहले वर्ष का प्रीमियम इससे थोड़ा ज्यादा होगा। इस प्रकार मिस्टर मोटो पूरे policy पीरियड के दौरान टोटल एक लाख उनचास हजार पैंतालीस रुपए प्रीमियम के रूप में भरेंगे और जब policy के 25 वर्ष पूरे हो जाएंगे तो इस policy की मैच्योरिटी हो जाएगी और मिस्टर मोटो को मैच्योरिटी का भुगतान कुछ इस प्रकार होगा। सबसे पहले policy का सम इंश्योर्ड दो लाख रुपए, उसके बाद वेस्टेड सिंपल रिविजनरी बोनस दो लाख पैंतीस हजार रुपए। यहाँ मैंने इसे सैतालीस रुपए प्रति हजार प्रति साल के हिसाब से कैलकुलेट किया है। उसके बाद फाइनल एडिशनल बोनस नब्बे हजार रुपए। एफएबी को मैंने चार सौ पचास रुपए प्रति हजार पर कैलकुलेट किया है। यहाँ जो मैंने बोनस के रेट लिए हैं वह LIC द्वारा डिक्लेयर किए गए वर्तमान बोनस रेट के आधार पर है। तो यहाँ टोटल मैच्योरिटी पांच लाख पच्चीस हजार रुपए की बनती है। आप यहाँ देख सकते हैं कि मिस्टर मोटो ने टोटल एक लाख उनचास हजार पैंतालीस रुपए प्रीमियम के रूप में भरे और मैच्योरिटी के रूप में उन्हें पांच लाख पच्चीस हजार रुपए मिले और यह मैच्योरिटी भी कंप्लीटली टैक्स फ्री होगी। अब चर्चा करते हैं डेथ बेनिफिट के बारे में। इस policy को लेने के बाद से लेकर पूरे policy पीरियड के दौरान कभी भी मिस्टर मोटो के साथ अनहोनी हो जाती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो नॉमिनी को डेथ बेनिफिट का भुगतान होगा। नॉमिनी को कम से कम policy का सम इंश्योर्ड दो लाख रुपए वह जरूर मिलेगा और साथ में बोनस भी। बोनस का अमाउंट इस बात पर निर्भर करेगा कि policy कितने वर्षों तक चली है। policy जितने ज्यादा समय तक चलेगी बोनस का अमाउंट उतना ही ज्यादा होगा। अब बात करते हैं इस policy के अदर फीचर्स के बारे में। ग्रेस पीरियड। ग्रेस पीरियड का मतलब होता है प्रीमियम को पे करने के लिए अतिरिक्त समय, और इस ग्रेस पीरियड के दौरान भी पूरी कवरेज बनी रहती है और इस दौरान क्लेम आता है तो LIC उसका भुगतान करती है। यदि बीमा धारक ने ईयरली, हाफ ईयरली या क्वार्टरली प्रीमियम पेमेंट का मोड चुना है तो उन्हें अतिरिक्त समय तीस दिनों का मिलता है। यदि बीमा धारक ने मंथली प्रीमियम पेमेंट मोड चुना है तो उन्हें ग्रेस पीरियड पंद्रह दिनों का मिलता है। सरेंडर वैल्यू, इस policy के दो वर्ष के प्रीमियम का भुगतान करने के बाद बीमा धारक policy को सरेंडर कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आप जब भी policy सरेंडर करेंगे आपको नुकसान होगा, इसलिए सोच समझकर उतना ही वैल्यू की policy लें ताकि आपको सरेंडर करने की आवश्यकता न पड़े। लोन फैसिलिटी, इस policy के अंतर्गत लोन की सुविधा उपलब्ध है जो कि policy के अंतर्गत दो वर्ष के प्रीमियम के भुगतान करने के बाद मिलती है। लोन का अमाउंट इस बात पर निर्भर करेगा कि policy कितने साल चली है और उसका सरेंडर वैल्यू क्या है। इनफोर्स policy के लिए लोन सरेंडर वैल्यू का नब्बे प्रतिशत मिलता है और पेड वैल्यू policy के लिए लोन सरेंडर वैल्यू का अस्सी प्रतिशत मिलता है। पेड वैल्यू यह इस policy की बहुत ही अच्छी बेनिफिट है, जिसके अंतर्गत यदि बीमा धारक ने कम से कम दो वर्ष या उससे अधिक अवधि के प्रीमियम का भुगतान कर दिया हो और उसके बाद किसी भी कारणवश प्रीमियम का भुगतान बंद कर दिया हो तो भी इस policy की कवरेज खत्म नहीं होती, बल्कि policy के लाभ घटे हुए सम इंश्योर्ड के साथ जारी रहते हैं। टैक्स बेनिफिट, इस policy के अंतर्गत आप जो प्रीमियम का भुगतान करते हैं वह इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के अंतर्गत एग्जम्प्टेड है और जो मैच्योरिटी या डेथ बेनिफिट के रूप में भुगतान होता है वह इनकम टैक्स के सेक्शन 10, 10D के अंतर्गत कंप्लीटली टैक्स फ्री होता है। तो दोस्तों, यह थी LIC के जीवन लाभ policy की जानकारी। यदि आप इस policy से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट करें, मैं आपका जवाब कमेंट में दूंगा या फिर आपके सवाल को नेक्स्ट video में एड्रेस करूंगा। यदि video अच्छी लगी हो तो प्लीज इस video को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें और सबसे महत्वपूर्ण, यदि आपने इस channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस video को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।